Hello friends, आज हम सिखेंगे baby scarf बनावाँ चलिए, शुरू करते हैं baby scarf इसके लिए हम यूज करेंगे chain number के सिलाई ठीक है पहले हम 17 stitches दालेंगे, शुरू करते हैं, 17 stitches इसे दालेंगे, शुरू करते हैं शुरू कर्स्ट करना है एक दो त्रीन अब हम पहली रोज स्टार्ट करेंगे, पहली रोज में पहला पंदा है हमको सीधा बुनना है और और बागी के चार पंदे भी हमें इसी तरह से सीधे बुनने हैं एक दो टीन चार अब हमें धागा अपनी तरफ लेना है और एक बंदा उल्टा बिनना है ऐसा हमें आखरी तक करते जाना है एक दो तेन चार दागा अपने तरफ पाच्पा फंदा उल्टा फिर से धागा आग के तरफ और यही प्रोसेस रपेट करने हैं आपको पाच्पा इस तरह से हमने यह रोग कंप्लीट करती है अब हम दूसरी रोग त्यार करेंगे दूसरी रोग में पहला फंदा सीधा ही बनना है हर बार बाकी और बाकी के और दूसरी हमें सीधे बुनने हैं यह कि अब हमें दागा आगे के तरफ लेना है तीन फंदे भूलते बनने हैं वान, टू, एंड ट्रे, फिर हमें धागा आगा की तरफ लेना है और दो फंदे सीधे बुनने हैं, ऐसा पूरी रो में हमें कम्प्लिट करना है, आखरी तक, ऐसा हमें सेकेंड और थर्ड रो में करना है, तो मैं यह आपको पूरा करके दिखाती हो, जो हमने पहले की तीन रोज में किया है, हमें आगे तीन रोज में वही फॉलो के पैटल करना है, वही पैटल करना है, तो मैं आपको साथ वी रोज में मिलती हूँ, साथ वी रोज पे जाएंगे, पहला पंदा हमें सीधा करना है, विदी पहले रोज की तरह करना है, पहले चा पंदी सीधे, one, two, three, four, धागा आगे की तरब, और बंदा उल्टा, फिर से धागा पंदा देना है, और फिर से चार पंदी जो है वो सीधे लेने है, two, three, and four, फिर धागा अपने तरफ, एक दा उल्टा, फिर धागा पंदी तरफ, फिर चार पंदे, यह मैं वो कॉंप्लिट करती हूं, आपको दिखाते हूं, हम आट वी रो देखते हैं, पहला फंदा सीधा, बात के जो दो फंदे हैं, वो दोनों बंदे एक साथ बिनने हैं, इस तरह से, फिर जो तीन बंदे हैं, वो सीधे बिनना है, वान, टो, एंड ट्री, तो यहां से लेकर यहां तक जो हमें रिपिट करना है यानि है यो दो फंदे है वह एक साथ बनने है उसके बाद में एक दो तीन फंदे जो होँ चीचाथ है देखिए यह दो फंदे एक साथ एंदेन एक दो तेन फिर उसे जो है यह दो फंदे एक साथ बिनने है और यह तीन फंदे सीधे सीधे तीन बार आसा आखरी तक करना है इस तरह से ही रोग कंप्लेट होगे हमारे अब हम दो भी रोपे जाएंगे इसमें हमें एक बंदा सीधा और एक बंदा उल्टा दागा आगे एक बंदा सीधा दागा अपने तरफ एक बंदा उल्टा पूरी ही अब हम दस्वी रोपे जाएंगे इसमें हमें पहला पनदा उल्टा दागा आगे दूसरा बंदा सीधा पहला पनदा कि विल्टर है कि दूसे राफंदा सीधा ऐसा हमें आखरी तब करना है कि यह दूनों रूज रिपिट करते वे जाने है थार्टी यह तरू तक कि इसे ठीक है कि देखिए हमने अभी थर्टी यह तरू अपने कंप्लीट कर ली है अब आगे देखिए कैसे करना है हमें टू-पॉइंटेड निडल लेना है यह से ठीक है और इसमें एक सिलाई पहरी निडल पर दूसरी सिलाई दूसरी निडल पर तीस्री सिलाई इस निडल पर है है जो पर दो चौझा आए जो चौझा आए जो एक देकर ते हम इससारी जो है एक इस पर और एक इस पर अधर एक इस पर को अधर अधर है हमें पुरी स्लाइया दोनों सोयों पे निकाल ले है अब हमें क्या करना है एक साइट पहली जो से लाइए उसमें हम पहला एक सीधा बुनेंगे दागा अंदर दूसरा उल्टा दागा आगे सीधा दागा हमारी तेरा उल्टा ऐसे हमें आकरी तक लेकी जाना है जल्टार उस में याउक लенवा पहला क सीधा जागा हमें आकरी तोल्टा आक कर दोंगार में तोल्टा एक अधा हमें ये लुव को अष divert जास बाक्रां पहला कर दोल्टा द्या माvedवया दोंगें आपके तोल्टा- economy कि देखिए बुरू हमने कंप्लीट कर ली अब हमें दुस्री तरफ से लाए लिए अब इसमें हम एक फुल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा इम दिखिए यह हमने कंप्लीट कर लिया है अब हमें ऐसे ही कंप्लीट करते हैं इसे हम चौदा रोज बनाएंगे ठीक है देखिए हमें अपनी चौदा रोज कंप्लीट कर लिए अब हम क्या करेंगे इजाबा यहां से काट देंगे और इससे दिए अटाच करेंगे ठीक है अब इक द्धा काटें लिया हमसे अब यहां द्धागा अटेच करेंगे अब यहां से हम यहां पर द्धागा जोग देंगे और फिर आम अपनी शिलाई सालेगे कराना की, ठीक है, मैं यह दाना जोल रहे हुआ है, आप यह से भी जोल सकते हैं आप यह से भी जोल सकते हैं ठीक है, अभी हमने धाबा यहां अटाच कर दिया है अब हम क्या करेंगे देखिये, हमने यहां धाबा जोल दिया है अब हम क्या करेंगे यह पहले से लाई बुल टे को दुस्रे से लाई सीधी बुल टाब तादा आगे और सीधा प्रेंटाच आगे और सीधा इसे हम आखिल तर करते होगे जाएंगे अब हम आखिल तर करते होगे जाएंगे और अब करते हो अबड़े अप्रू आगे अएंगे पाहां आगे अप्रूप अभ्राओ जाएंगे अप्रूब ऊद्ट्रूज याड़्दे आगे एक सिला और एक पूल आपको आइन तके रिप्ट करने हैं कि अधिक करने थे पूल आपको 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 कोटें रोस कंप्रीट करना है यह देखियो मैंने इस लाई कंप्रीट कर लिए फूर्टीन रोस मैंने पूरे कंप्रीट है अब हम क्या करेंगे न यह दोनों से लाइयों को जोइन करेंगे दोनों से लाइय जा है वो एक ही निडल पर लाएंगे हम ठीक है हम डायना स्टीच लेंगे सीधा बुलनेंगे ऐसे फिर हम दूसरा स्टीच दूसरी निडल से लेंगे उसे भी सीधा बुलन लेंगे ऐसे अगरी तक करते जाना है मैं कम्प्लेट करके आपकर दिखाती हूँ हिए अ करद का अ तो हिसे दिखेंक यह अब ऐसम Con लेखते हो गया है अब यह ऐसा दिखेगा अ अब हम इसका middle part start करेंगे, इसके लिए हमें क्या करना है, पहला सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, और दूसरा उल्टा, फिर धागा अपनी तरफ सीधा, फिर धागा अपनी तरफ उल्टा, इसा हमें आखरी तक करते जाना है, फिर हम सेकेंड रू करते हैं, इसके लिए हमें क्या करते हैं, क्या करेंगे, इस इस रो में क्या करेंगे, हम एक उल्टा और एक सीधा, एक उल्टा धागा फिर आगे की तरफ सीधा फिर अपने तरफ एक उल्टा पिर दागा की तरफ सीधा ऐसा हमें आगे करते जाना है यह पहली दो रूस कि मैंने भी बताई है आपको यह दोनों रूस आपको repeat करते जाना है करीब करीब 11 इंच आपको ऐसे ही रपीट करते जाना है ठीक है तो मैं अभी आपको मिडल पार्ट कम्प्लेट करके दिखाती हूं कि दीखे फ्राइस मेरा मिडल पार्ट बन गया है एंट फोंस्ट इंच है मैं और भी इसे मेज़र करके बताती हूं यह देखिए है यह मुस्ट 11 इंच है ठीक है अब हम इसके आगे की बुनाई करेंगे स्टाट अब अब हम आगे की बुनाई शुरू करेंगे इसे पहले किया था हम टू-पॉइंट निडल नेंगे एक से लाइए एक स्टिच पर एक स्टिच दूसरे निडल पर तो यह एक निडल पर दूसरे निडल ठीक है एक यह निडल पर, एक यह निडल पर, एक स्टिच इस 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 निडल पर, ऐसा ही हमें पूरे स्टिच इस पुदा लेगा, हमने ग्यारा ग्यारा स्टिच इस तो उसे अब हमने जैसा यह पार्ट बोना था हम इसको ऐसे ही बिनाएंगे अब हमें क्या करना है जैसे पहले किया था पहले में डिल को हम पहले स्ट्रिक्च करेंगे एक सीधा पताना आपने तरह एक स्ट्रिक्वर्ण स्ट्रिक्ष्ण तावाएं शी सिन्दा एक उल्टा में हम आखिर तक कम्प्रीट करते वे जाएंगे यह वाल भी कम्प्रीट कर लिया है अब हमें तुसरे साइट से लेना है देखिए इसमें हम एक उल्टा और एक सिधा लेंगे एक उल्टा और एक सिधा लेंगे एक उल्टा और एक सिधा लेंगे और हमें यह दो रूर जो है इसमें बनाएं और शेपर बनानी है यहने की टुटल हमें चौदा रूर बनानी है इनकी ठीक है तो परी चौदा रूर बनाके मैं मेलती हूं आपसे देखिए फ्रेंट्स मेरा यह मन के तयार हो गया है आप हम क्या करेंगे यहां से दागा काड़ेंगे और उपसे इसलाह की सलाह शालू करेंगे पुटा रूर क मनें यहां से धावा बाथिया है यहां सलाह क आपके क्या है आपन तो फो परी के से इंट यहां सलाह रेहा है इसलाह पढ़ेंगे सद्स्पार भाशा यहां सलागे एक प्लता, एक सीवा, तो दिखिए मैंने इस से विशनल काम प्रिट कर ली है, तो प्लता के दूसरे साइट से स्टाट हुए, अब मैं इस साइट से कैसे कर लिए, इस पर एक सीवा, स्वर्ट, रिए सेनमे हमें, जैसा भी पहले किया था, हवे हमें इस सिथे करनाना है, अब मैं इस सीवा स्प्रिट रिम लएंगे, तो र्पने हम पहले मैं बुष लेंगे, वह लिलिक इसके माँ पने दूसरा, ऐसे हम आल्टनेट करके सारे सिलाइया एक सुई पे ला लेंगे हम हमे अगली रो स्टाट करें, इसे हम क्या करेंगे, पहला स्टेश सीधा, और उटा, तो सीधा, अगली रो में हम क्या करेंगे, सीधे पे खिदा बुनेंगे, और उल्टे पे उल्टा करेंगे, ठीक है, तो जैसे, सीधा, उल्टा, उल्टा, सीधा, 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 अब हमें इस तोला रोज है यह ऐसे कापड़ेट करनी है हम आप टोटल 22 रोज बनानी है हमें और यह ग्यारा बर करना है अच्छी किया अरे खीज फिंस मैंने 22 रोज पापड़ेट करनी है अच्छी आप माली का प्रस्य करें हम टाके बढ़ाएंगे तो पहला है हम सीधा बनेंगे इसके बाद में जो यह दूसरा है इस पर हम टाके बढ़ाएंगे आप टाके कैसे भी बढ़ा सकते हैं आपके मर्जी इस तरीके से बढ़ा रहे हूं अब के से भी बढ़ाएंगे इसके बाद में क्या करेंगे हम तेन सीधा है वो बुल देंगे एक दो तीन टीन मैं अगेर से इसमें स्टेच बढ़ा रहे हूं एक दो स्टेच कर रहे हूं इसलो मुषी में है अब देखिये अब अब देख अब देखिछ थेखिसर ग।्सेबवा थेखिच तरीके से व्सर्ट लेखिए एक बादा एक, दो, तेर, शी देसे देव अगे लेगा, अच्छाने लेगा, देखिए, यहाँ जो गए है, और हम क्या करेंगे आगे? पहला स्टिच जो हम सीधा बुनेंगे, इसके बाले में बागी के जो तीन स्टिचे से, वान, टू, त्रे, फूर, चार सीधे, फिर दागा अपने करो, और उंटा, आगे के तरफ, चार सीधे, यह दिखिए, मैंने यह रूर कंप्रूट कर ली है, अब हम क्या करेंगे? पहला सीधा बुनेंगे, इसके बाले में, एक और दू सीधा, और एक, दू सीधा, एंदें, एक, दू, और तीन उल्टा, प्रिधावा, दें, दू सीधा, एक, दू, दागा अपनी तरफ, और तीन उल्टे बिनेंगे, एक, दू, यह हमें कंप्लेट करते जाना है, आगे ऐसे, ठीक है, हमें इसके बाद के एक और रो ऐसे ही बनाने है, ठीक है, देखिए, मैंने यह कंप्लेट हे लिया है, देखिए, अब हमें आगे क कि और तीन रो ऐसे बिनाने है, जैसे हमें पिसके तीन रो बिनाए थी, याने, एक सीधा बिनेना है, इसके बाद में और चार सीधे बिनेंगे, एक, दो, चार सीधा, तेर एक उल्टा, इसे हमें अब बिट कर दे जाना है, ऐसे हमें अमस्टा की रो चाहता है, तीन टीन रो Connection है जैसे हमें सीधा, दो सीधा, तेन सीधा, चार सीधा, लाग आपने तरफ एक तांचवा उंड़ा, ये चार ताके हमें रिप्ट, कम्पेट होगी है हमेरा, अब मुझे लास्ट तेर, हम बाइंड उफ करने हैं, था हम तो ऐसे बाइंड उफ करेंगे, देखिए, हम क्या करेंगे, इसे द मुझे positively तो है उफ के एक साद बोनेंगे और इसे को यहान रखतेंगे ठीक है ,पिर से हम दो सीधा, पिर से दो स्वाई है दो ठाके हम एक साद लेंगे पिर से निकालेंगे, फिर से ये ठाका जो है मुथकोर रख देए पिर से हम यह दो है लेंगे बुलेंगे वार यह एक रख देंगे वाप्स फिर से हम दो जो है ऐसा अख्री तक करते जाना है दो लेना है और आपको बाइंड अफ करते जाना है है यह दो पुरा बाइलाब कर लेते हैं दिशी फेंज मैं यह बाइलग करते हैं दो बाइलग फिर तो रहा है अब दीशा घ्राइब कर देंगे इसमसे कि दिए है नवारी बें के तैया रिए तैया है इस तैया कि दिए है कि दो बता है अप्ट जो जो पो बताया है